Hello everyone, this is the 7th video of the chapter Biodiversity and Conservation और इस वीडियो में हम लोग in-situ and ex-situ conservation methods की बात करेंगे उन methods के जिससे कोई भी निशन या कोई भी अपनी बायोडिवस्टी को protect या conserve कर सकता है तो ही हम लोग बात करते हैं कि हम लोग कैसे अपनी बायोडिवस्टी को conserve कर सकते हैं अगर Biodiversity को सभी लेवर्स पे conserve करना है तो हमें पूरे complete ecosystem को whole ecosystem को conserve करना पडएगा और जब हम whole ecosystem को complete ecosystem को conserve करते हैं То सभी लेवल पे biodiversity that means genetic level, species level, ecological level, सभी लेवल पे biodiversity जो conserve होती है we have to save the entire forest अगर हम देखो tiger को बचाना चाहते तो we have to set the entire forest तो हमें पूरे जंगल को बचाना पड़ेगा पूरे फोरे फोरेस्ट को बचाना पड़ेगा तो इस से क्या होगा इस अपरेच को हम बोलते हैं इन सिटू कंजरवेशन, that means अगर हमें किसी पर्टिकर स्पेशीज को या किसी औरिजम को प्रोटिट करना है तो उसके पूरे हैबिटाइट उसके एको सिस्टम को चंजर या प्रोटिट करना पड़ेगा तो उससे जो स्पीशीज है वो सभी लेवल पे उस पर्टिकलर जगह का जो बार डावरस्टी है वो चंजर्व होगी तो इसे इन-सीट्या ओसाइट कंजर्वेशन बोलते हैं मतलब जैसे अगर टाकट को प्रोट करना और इसको फॉरेस्ट में उसको प्रोट करते हैं दाट मेंस उसकी जो लोकेशन है जहाँ पर उपाया जाता है उसको उसी एरिया में चंजर्व कर रहे हैं तो उसे in-situ या on-site conservation बोलते हैं। However, कभी-कभी ऐसी situations होती हैं, जब जो animal होते हैं, या plant होते हैं, ये endangered होते हैं, या इतने ज़्यादा threatened होते हैं, that means, जहां पर भी वो रहन हैं, जैसे jungle में, वहां पर बहुत high risk होता है extension का आगे भवेश्य में, तो हम उनको उस समय बहुत ज़्यादा एक urgent ज़रुवत पड़ती है, कि उनको उस extension से बचाया जा सके, जब उनके number काफी कम हो चुके होते हैं, तब हमें क्या करते हैं, कि उनको उस wild forest से अलग हटा करके, उसे ex-situ, that means, offset conservation करते हैं, that means, एक artificial environment में उसको रखते हैं, man-made environment में रखते हैं, जहां पर वो पूरी तरीके से protect होता है, तो that means, अगर urgency ज़ादा है, that means, high risk of extinction है, कि अगर wild में, that means, in forest में, तो हमें ex-situ conservation जो है, वो इंपलाई करना पड़ता है, तिके, बाइवस्टी conservation जो है, जब की, जो ex-situ conservation जो है, उसमें आपका tissue culture, gene banks, seed bank, zoos, botanical gardens, यह सबाते हैं, तो ही हम लोग आगे बात करते, in-situ conservation की, देखे, in-situ conservation, this phase with the conflict between the development and conservation, देखे, जो, अगर हम in-situ conservation कर रहे हैं, that means, जो organism से उनको, उनके environment में परोटेक्ट कर रहे हैं, उसको conserve कर रहे हैं, तो बहुत से nations में यह conflict है, that it is, वो यह मानते हैं, कि it is unrealistic and economically not feasible, that means, economically ठीक नहीं है, that means, कि अगर हम conserve कर रहे हैं, पूरी biological wealth को, तो एक तरीके से हम अपने development process को रोक रहे हैं, invariably, the number of species waiting to be saved from extinction is for extinction, the conservation resource available, that means, जितनी species extinction के लिए, जादा हैं, resources को जो available हैं, तो अगर हमें global basis पर देखें, बड़े level पर देखें, तो यह problem जो है, यह बहुत सारे जो प्रक्यात conservationist हैं, जो सर्रक्शन भी थैं, जो eminent conservationist हैं, उन्होंने यह पहले ही इसको जो है, बता दिया है, यह बहुत सब्सक्राइब किया कि maximum protection, जो है, जहां पर मतलब उन जगहों को करना है, जो biodiversity hot spot हैं, मतलब ऐसे छेत्र या ऐसे regions, जहां पर बहुत ज़्यादा species richness, या high degree of endemism है, endemism का मतलब है, वहां की local species हैं, बहुत ही, क्यतना कि specific species हैं, वह उसी particular region तक ही confined है, और पूरे world में कहीं नहीं है, तो उस region को हमें protect करना पड़ेगा, दर्वाइस, वह species पूरे world में भी नहीं है, और किसी particular location पे ही है, तो उस complete location को में conserve करना पड़ेगा, दर्वाइस, वह species extent हो जाएगी, इनिशली शुरुआत में 25 जो the world is 34, तो इस समय जो बाड़ावस्टी हो थर्टी फोर है, यहां पे कुछ यह आपका वर्ड मैप है, जिसमें आप देखें, जिसमें आप देखें, यहां पे California, फ्लोरिस्टिक प्रोविंस, अमेंड्रियन, पाइनोंक बुड्लेंड्स हैं, करिबियाई जो आइलेंड सुनका जो ग्रूप है मेजो अमेरिका है और आपके ट्रॉपिकल एंडीज जो फोरेस्ट जो मांटें रिंज है और सिरेडो है गुनिया फोरेस्ट वेस्ट अफरीका का मेडिटेरियन बेसिन है मौंटेंस ऑफ सेंट्रल अशिया के जो पहाड़ है और साउथ वेस्ट चाइना के इंडो बर्मा रिजन है और हिमालियाज है इंडिया में हिमालियाज है वेस्टर्न गाट से श्रिलंका है हॉर्ण ऑफ एफरीका मैडगेस कर जो है आइलेंड गुरूप यह साउथ वेस्ट यह सब जो हैं बाई डवस्ट्री होर्टी इसपॉर्टी होटी सब्सक्राइज चापान यह फिलिपीन सहीं थे सब ऑई डवर्स्टी होट इसब स्वार्टेट करना बहुत जरूरी है वो रिजन होते हैं जहां पर वराइटी ऑव स्पेशिज होती है इस होति आर्स पोस और region of isolated habitat loss or in hot spots में बहुत ज्यादा habitat loss भी हो रहा है बढ़ चल के habitat loss हो रहा है इनका organisms का थ्री आफ दीज होड़ी सब्सक्राइब वेस्टन घाट से श्रिलंका इंडो बर्मा है हमालिया है यह हमारी कंट्री को कवर करते हैं यह हमारी यह जो तोटल अर्थ का एडिया उसके में दो परसेंट से भी यह कम है बाद आवस्टी उट्स पाट इस पाट अरिया तनमबर ओव वराइटी में अल्मोस थर्टी परसेंट जो औरिजम्स है वो एक्टेंट हो रहे हैं उसमें काफी हम उसको कम कर सकते हैं इंडिया में इकलोजिकली यूनिक और बाद आवस्टी जो रिच रिच रिजन से वो लीगली प्रोटेक्टेटेड हैं ऐस बाइस बाइस्फेर रिजर्स जैसे बहुत सारे आपने बाइस्फेर रिजर्स नेशनल पार्स और सेंचरीज के नाम देखेंगे यह इंसिटू कंजर्वेशन म में 14 बाइस्फेर रिजर्स हैं 90 नेशनल पार्स हैं और लगबग 448 वाइलाइफ सेंचरीज हैं इंडिया हैं इंडिया में धार्मिक और संसकतिक जो हैं रितिर्वाज हैं विरासत हैं और हम लोग एक तरीके से बेसिकली एक अगरिकल्चल कंट्री में आते हैं और इस तरी इसका प्रोडेक्शन हमाले जे बहुत ही ज्यादा एहम हैं बहुत ही जादा जरूरी है देखे यह वेस्टर घाट से और यह आपके गैंक्स रिवर वैली हमालयास की यह आपके बाद आवस्टी होटी सपोट से इंडिया के बहुत से कल्चर बहुत से संस्क्रतियों में र् आटेक्शन की ट्रीज है जाता है उनको टोटल पॉटशन दिया जाता है। such sacred groups, जैसे sacred groups, किसी भी forest में वो area होता है, जहां पे पाय जाने लिए trees और वहां के जो animals, organisms, वो well protected होते हैं, उनके religious importance होती है, जैसे khasi और jaintia hills है मेघाले में, यहां पे sacred groups हैं, आरावली hills हैं, राजस्तान में, western ghat regions हैं, करनाटका और महाराष्ट में, सरगुजा, चंदा और बस्तर जो area हैं मद्र प्रदेश में, यह सब well protected regions हैं, तो sacred groups कहां पे हैं, khasi और jaintia hills है, यह area protected होता है, यह धार्मिक यहां पे रहने वाले tribal swivels हैं यह उनका विश्वास है, इसलिए बहुत ही जादा protected है, मेघाले में जो sacred groups हैं, यह last refuges है, आखरी कैशारणा स्थाल है, बहुत जादा rare और threatened plants का, जो काफी हर्थ रव से काफी संकर ग्रस्त प्रजाती हैं, जो एक तरीके से endangered species हों सब का यह यहां पे पाई जाती हैं, तो यह था in-situ conservation, जिसमें हम किसी भी particular animal या plant, जो भी organisms को उनके area में, उनके habitat में उनको protect करते हैं, अब आये पढ़ते हैं, second ex-situ conservation, in this approach, threatened animals हैं, plants है, उनको उनके natural habitat से निकाला जाता है, और उनको एक special, जो artificial environment है, जहां पे हम उनको protect कर सकते हैं, special care दे सकते हैं, वहां पे उनको रखा जाता है, जैसे जोलोजिकल पार्क हैं, बोटनिकल गार्डेंस हैं, wild life safari पार्स हैं, वह यह सब जो है, वह ex-situ conservation में आते हैं, there are many animals, बहुत ऐसे animals हैं, जो extinct हो जाते हैं, wild में, that means forest में, jungle में extinct हैं, लेकिन अभी भी वह maintained है, जोलोजिकल पार्स में उनके मेंबर पाए गया, recent years में जो ex-situ conservation है, यह बहुत ही जादा advanced हो गया, beyond keeping threatened species, that means, सिर्फ यहां पे threatened species को रखते ही नहीं है, बलकि उनमें reproduction भी कराते हैं, उनमें different artificial reproductive technologies हैं, उनके gametes, threatened species को उनको भी preserve किया जाता है, वैबल और fertile condition में बहुत लंबे समय तक cryo preservation techniques में, जिसमें उनके egg को, उनके sperm को, उनके semen को हम protect करते हैं, लंबे समय के लिए, और आगे future में in vitro fertilization में उनको use करते हैं, plants को भी seeds को use किया जा गया है, protect किया गया है, seeds और plants को propagate किया गया है various tissue culture method से, जिसको हम micropropagation बोलते हैं, seeds जो है, बहुत से different genetic variety है, commercially important plants की, उनको हम बहुत लंबे समय तक रख सकते हैं, seed bank में, जिसमें हम animal के semen है, और प्लस जो sperm, ovum जो है, मतलब इन सब को रखते हैं, cryopreservation technique में आते हैं, biodiversity knows no political boundaries, and its conservation is therefore a collective responsibility of all nations, जो biodiversity वो कोई political issue नहीं है, और ये एक तरीके से सभी nation की जिम्मेदारी है, ये सभी के responsibility है, कि वो अपने देश के जो biodiversity है, उसको protect करें, देखे, इसके उपर दो historic convention किया गया है, कई संगोष्टियां की गई है, biological diversity पे, the earth summit, नाम से, ये 1992 में, Rio de Janeiro में, ये summit हुई थी, और इसमें, कई nations को, सभी nations को बिलाए गया था, कि और उनको ये निर्देश दिया गया था, कि वह appropriate measures जो है, जो है, जो भी मतलब जरूरी कदम है, conservation, biodiversity के है, और जो sustainable utilization उसके benefit का, उसके वो करें, आगे future को देख करके, जिससे, कहीं कि भी जो है, बहुत ही जाधा exploit, ना हो, इन फॉलो अप, इसी के बादी, वर्ड समिट, जो sustainable development में, that means future को देख कर, देखते वे जो development किया जाता है, जो sustainable development है, 2002 में, जोहांसबर, South Africa में भी, एक summit हुई थी, जिसमें 190 देशों ने प्लेज किया था, प्रतिग्या ली थी, और commitment के लिए उन्हें किया था कि तूचीव किये, by 2010 तक वो काफी इसको प्रतिकर जो लॉस है, जो बाद आवस्टी लॉस उसको काफी हद तक reduce कर देंगे, global level पे, regional level पे और local level पे भी, वीडियो अच्छा लगओ तो इसको लाइक करिये, चैनल को सब्सक्राइब करिये, अपने friends के साथ भी शेयर करिये, उनको भी बताइए जिससे वह भी इस जो concept है, उसको समझ सकें और उनकी भी biology preparation हो सकें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आगे आने वाले सारे वीडियो आपको मिले, और आपका complete biology reviews हो जाए, इसके साथ बहुत ही तरह एक need related series भी हम लोग जारी करने वाले हैं, और multiple choice questions भी आने वाले हैं, तो लगातार बनी रहे हैं, जिससे आपको basic concept से लेकर के जो है, बालु जी का वो clear किया जा सकें, आगर आपके कोई specific demands हो किसी particular topic पे तो जरूर comment section में लिकें, जिससे आपको उससे related जो वीडियो हैं हम लोग provide कर सकें, तो तब तक के लिए thank you all and have a nice day बटा,